अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
देखा ही नहीं, ऐसा लगता है जैसे पिछले भाई बहन हो।
ये दोनों भाई बहन ही हैं।
क्या?
<laughs> मतलब भाई बहन जैसे। पारू ने तो रोहन को राखी भी बांधी थी।
रियली?
विशेष, एक इंपॉर्टेंट कॉल है, मैं जस्ट लेके आता हूँ।
Oh sure.
Okay. Hello.
बच्चों, ये आप दोनों के लिए।
Thank you sir.
Come in.
मेरा काम हो गया। टीचर से काफी डिटेल में बातें हुई प्रोग्राम को लेकर। हम जल्दी उन्हें कांटेक्ट करेंगे। मैं चलता हूँ।
Right, thank you so much.
See you soon.
ये तो वाकई बहुत अच्छी खबर है। Come in.
माँ,
पारो,
पारो बस कर, पारो बस कर।
बस बस। एक minute, sorry
It's okay.
Sir, आपकी वजह से ये प्रोग्राम सरकार तक पहुंच गया। Thank you so much sir.
Please आप मुझे thank you मत बोलिए, मेरा इसमें कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, ये आपकी हार्डवर्क का ही नतीजा है।
मिस्टर ओबरॉय कहाँ है? वो दरअसल रोहन को उन्हें देना था और मुझे पारो को लेकर निकलना भी है ना, बहुत लेट हो गया।
वो यहीं थे एक्चुअली, एक इम्पॉर्टेंट कॉल आ गया इसलिए उन्हें बाहर जाना पड़ा।
अच्छा, तो टाइम लग जाएगा ना, तो मैं चलती हूँ फिर।
आप प्लीज़ थोड़ी देर और रुकिए ना, वो बस आते ही होंगे।
सर अगर हम अभी नहीं निकले ना तो हमारी ट्रेन मिस हो जाएगी, फिर बस वगैरह भी नहीं मिलेगी, इसलिए।
I can understand, it's okay, ठीक है, कोई बात नहीं, आप जाइए, मैं उन्हें बता दूंगा।
रोहन बेटा, मैं चलती हूँ।
टीचर, मुझे आपकी बहुत याद आएगी, मैं आपको बहुत मिस करूँगा।
मुझे भी तुम्हारी बहुत याद आएगी। अपना ध्यान रखना, ठीक है? और परिवार को खुश रखना।
हाँ teacher. Bye Paro.
Bye Rohan.
अपना ध्यान रखना और माँ को सताना मत।
और हाँ, तू भी डैड को सताना मत।
ठीक है पारो, नहीं सताऊंगा। Bye Paro, bye.
Bye.
Bye teacher, bye Paro, bye.
Bye.
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
अब जल्दी जाओ। Bye teacher, bye.
माँ कितना अच्छा होता अगर थोड़े दिन और मिल जाते तो।
अरे बेटा, थोड़े दिन और मिलते ना पारो तो भी तू यही कहती, क्योंकि पता है अच्छी बातों से और अच्छे रिश्तों से ना कभी मन नहीं भरता। इमोशनल हो जाते हैं ना, दिल जुड़ जाता है। कभी कभी ऐसा लगता है कि जो हमें मिला है वो हमेशा से हमारे साथ ही था, जैसे कि कोई पुराना रिश्ता हो हमारा उनसे।
ओह अच्छा, ऐसा क्या? मतलब मैं जैसा सोचती हूँ कि रोहन के डैड मेरे डैड है, तो उनका और मेरा कोई पुराना रिश्ता होगा क्या?
हे रोहन, क्या हुआ बेटा? बेटा इतने सैड क्यों? एक ना एक दिन तो ये प्रोजेक्ट खत्म होना ही था।
यस अंकल, टीचर मेरा बहुत ध्यान रखती थी।
I think तुम्हारे डैड। हाँ ऋषि आओ ना।
लक्ष्मी टीचर नहीं आई अभी तक?
डैड, टीचर तो आकर चली भी गई।
चली गई। मुझे उनसे मिला था, ऐसे कैसे चली गई वो? मुझे उनसे बात करनी थी।
मैंने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की यार, बट उन्हें गांव जाना था और उनकी ट्रेन मिस हो जाती, उन्हें जाना पड़ा।
कोई बात नहीं, मैं उन्हें देखता हूँ, यहीं कहीं बाहर ही होंगी। मैं मिलता हूँ उनसे।
प्लीज भगवान जी, डैड और टीचर को मिलवा देना।
गॉड प्लीज टीचर से मुलाकात करवा देना प्लीज।
स्टेशन जाना है, आजा।
नहीं है यहाँ भी, चली गई। गॉड, आज भी नहीं मिल पाए लक्ष्मी टीचर से। पता नहीं क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, नहीं मिल पा रहा हूँ, क्यों हो रहा है ऐसा?
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
तू खुद अपनी आंखों से देख और सबको कह दे कि मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। कपबोर्ड में शीशे के टुकड़े पड़े हुए हैं, देख।
हीर जी, आखिर आपके दिमाग में चल क्या रहा है? वहां कुछ भी नहीं है।
क्या ये ऐसे कैसे हो सकता है? जीते, तू मेरी बात का यकीन कर, मैं सच कह रही हूँ। जर्नैल ने गोली चलाई थी और इस पे लगी थी। जीते, पूरे कांच के टुकड़े यहाँ पे पड़े हुए थे, मैं सच कह रही हूँ। पता नहीं कहाँ चले गए। अच्छा ठीक है, ये देख, यहाँ पे घर। ये कैसे हो सकता है? ये कैसे हो सकता है? ये नहीं हो सकता। जीते, यकीन कर, मैं सच बोल रही हूँ।
देखो हीर जी, आपको ना आराम की जरूरत है, आपको जरूर कोई वहम हुआ होगा।
नहीं जीते, मैं पागल नहीं हुई हूँ। मैं जानती हूँ कि मैंने क्या देखा है।
लेकिन हीर जी, आप जो भी कह रही है ना, उसका कोई सबूत नहीं है यहाँ पर। या ना कोई गन है और ना ही शीशा टूटा है। आप बताइए इस बात को मैं क्या मानूं? फिलहाल इस बात का मुझे यही पता है कि आपकी इस बात से ना घर पे सब बहुत ज्यादा परेशान है और मुझे अभी उनको जाके बताना होगा कि आपका जरूर कोई गलतफहमी हुई है, क्योंकि आप जो कह रही है ना वैसे यहाँ पर कुछ हुआ ही नहीं है।
नहीं नहीं जीते, मेरी बात पर विश्वास नहीं कर रहा। मैंने कभी झूठ बोला है क्या? मैं कभी झूठ नहीं बोलती जीते, सच कह रही हूँ। शनेल को देखा है।
और मैं जानता हूँ हीर जी, आप कभी झूठ नहीं बोलते हो, लेकिन क्या आप ये कह रहे हो कि आपसे कभी गलती भी नहीं हो सकती? आप जो सोचते हो, बोलते हो, करते हो, वो हमेशा सही होता है। और सच मान लो हीर जी, आपके अंदर ना जरूर कुछ ना कुछ चल रहा है और जिसके कारण आप बहुत ज्यादा परेशान हो, और शायद इसीलिए आपका ये वहम है और कुछ नहीं है।
जीते, तुझे हो क्या गया है? तू ये बात कहाँ से कहाँ ले जा रहा है? तू समझता क्यों नहीं है मेरी बात?
हाँ हीर जी, मैं ही कुछ नहीं समझता।
जीते, अब मैं इन सबको कैसे यकीन दिलाऊं, कैसे साबित करूं कि इस कमरे में गोली चली थी, शीशा टूटा था, गन गिरी थी और मुझ पे गोली चलाने वाला जर्नैल ही था। क्या करूं?
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
कौन है? कौन है वहां पे? जर्नैल, मुझे पता था, मैं सही थी। दीदी, जर्नैल जिंदा है। ये क्या खेल खेल रहे हो तुम जर्नैल? लेकिन इस बार मैं तुम्हें पकड़ के ही रहूंगी, सबको यकीन हो जाएगा।
तेरी वजह से मरा था मैं हीर, मेरी आत्मा तुझसे बदला लेने आई है। तुझे अपने साथ लेकर जाऊंगा मैं नर्क में।
आत्मा, ऐसे कैसे हो सकता है?
हीर जी आंखें खोलिए।
हीर, हीर,
जर्नैल, जर्नैल,
हीर,
पुत्र
जर्नैल मुझे मारने आया है।
कुछ नहीं हुआ है।
मैंने उसे देखा था सीधे, मैंने जर्नैल को देखा, वो मुझे मारने आया है।
बस कर हीर, अब तू बच्चों जैसी बातें कर रही है पुत्र।
मैं सच कह रही हूँ, मैंने जर्नैल को देखा। वो जर्नैल का भूत, भूत कैसे जर्नैल का भूत।
हीर बस कर, कोई भूत भूत नहीं होता। क्या हो गया तुझे है? बोलने से पहले सोच तो ले पुत्र कि तू क्या बातें कर रही है उलझुलूल। एक माँ को, एक पत्नी को तो ये बोल रही है कि मेरा बच्चा और इसका पति मरने के बाद उसे मुक्ति नहीं मिली, वो भूत बन के घूम रहा है इस घर में। तू इतनी खुदगर्ज कैसे हो सकती है?
जी आप ऐसा कैसे सोच सकती है? अगर मैं खुदगर्ज होती तो उस दिन जर्नैल को।
बस बस बस, जर्नैल जर्नैल जर्नैल, और हम सब जर्नैल को भूलने की कोशिश कर रहे हैं और तू बार बार उसका नाम लिए जा रही है।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
वजह चाहे जो भी हो, गलत बात तो गलत ही होती है ना बेटा जी। आप ही बताओ, अगर कोई चोर ये कहे कि उसने चोरी इसलिए की है क्योंकि उसे अपने बच्चे की फीस देनी थी, तो क्या वो चोरी सही हो जाएगी? नहीं ना। चाहे उसकी नीयत साफ, लेकिन उसका तरीका गलत था।
I am sorry sir, मैं बहुत हर्ट थी। मुझे अंदर से इतना गुस्सा था ना कि ऐसे बाहर आ गया। विराट सर मेरी जिंदगी में परेशानियां बढ़ाते ही जा रहे थे। पहले मुझे नौकरी से निकाल दिया, फिर पूरे शहर में ब्लैकलिस्ट कर दिया मुझे। इतनी मुश्किल से आपने दिल्ली में नौकरी दिलवाई, उसके लिए जाती उससे पहले झूठे इल्जाम में जेल भेज दिया। जेल से बाहर आई तो घर छीन लिया। इस सब के बाद वो एक नौकरी थी जो मेरी आखिरी उम्मीद थी कि जिंदगी में सब कुछ शायद ठीक हो जाएगा, लेकिन वहां उन्होंने नशे में आके जो कुछ भी कहा वो फर्म वालों ने मान लिया और अब वो बात सब फर्म्स में फैल गई है सर। आपको लग रहा होगा ना कि मैं अपनी गलती जस्टिफाई कर रही हूँ सर, लेकिन मैंने जो किया गलत किया, उसका एहसास है मुझे।
अब आपने हमेशा मेरी मदद की, मेरा साथ दिया, मैंने आपको शर्मिंदा कर दिया। ये आप वापस ले लीजिए, मैं इसके लायक नहीं हूँ। ये गुड लक, ये आशीर्वाद मैं डिजर्व नहीं करती। आप ये वापस ले लीजिए।
नहीं बेटा जी, आप रो मत, आप रो मत प्लीज, आंसू पोंछ लो, मैं पानी लाता हूँ।
नहीं सर, मैं ठीक हूँ। मैंने आपके साथ इतना गलत किया और आपको मुझे डांटना चाहिए ना, चार बातें सुनानी चाहिए। प्लीज ये सब नहीं सर, आप डांटिए मुझे प्लीज।
नहीं बेटा, अपने बच्चों को उनकी गलती एहसास कराने का डांट पीट करना कोई तरीका नहीं। मैं समझ सकता हूं तुमने जो भी किया गुस्से में आकर के, मेरा नुकसान हुआ, ऑर्डर कैंसिल हो गया, अब उसमें कुछ नहीं हो सकता। मैं सिर्फ ये चाहता हूं बेटा जी कि विराट के साथ आपकी जो खिंचम खिंचाई चल रही है, एक दूसरे को नीचा दिखाना, बदला लेना, इस पर फुल स्टॉप कर दो। ये बंद हो जाना चाहिए, वरना बर्बादी के अलावा इसका कोई अंत नहीं है।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
You know सबसे ज्यादा किस बात का पछतावा होता है? जिस दिन पहले दिन मिली थी ना यॉट में, उसी दिन तुम्हें अपनी यॉट से उठा के पानी में फेंक देना चाहिए था। ज्यादा से ज्यादा क्या होता, तैरना नहीं आता ना तुम्हें डूब जाती। हैरान होने की जरूरत नहीं है। तुम्हारे बारे में ना मैं सब जानता हूं, अमृता भवानी चिटनिस।
कुछ नहीं जानते आप विराट सिंह आहूजा। हर हालत में लड़ना और जीतना आता है मुझे। आप जैसे कई लोग गलतफहमी पालते हैं कि हरा देंगे मुझे, लेकिन हरा नहीं पाते।
अच्छा, ऐसा सोचती हो ना, तो ठीक है, चैलेंज एक्सेप्टेड।
सब कुछ चैलेंज है आपके लिए, खेल है आपके लिए, मेरी लाइफ है। जाने दीजिए, जाने दीजिए, वरना चिल्लाऊंगी मैं।
विराट कहीं चला तो नहीं गया?
चिल्लाओ, मैं मदद करूं तुम्हारी। जितना जोर से चिल्ला सकती हो ना चिल्लाओ, क्योंकि मुझे अब किसी चीज का डर नहीं मारा। ऑलरेडी इतने झूठे इल्जाम लगा चुकी हो ना मुझ पे, तो अब
आज से पहले कोई झूठा इल्जाम नहीं लगाया मैंने आप पे, और आज जो कुछ किया है ना वो सब करने के लिए आपने ही मजबूर किया है मुझे। आपसे ही सीखा है मैंने गलत को सही और सही को गलत बनाना, सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर पेश करते हैं, यही करते हैं ना आप?
अपनी बकवास।
Don't, मुझ पे चिल्लाने की हिम्मत मत कीजिएगा। और ये तो बिल्कुल मत सोचिएगा कि आपके कहने पर जा रही हूँ यहाँ से। मैं जाना चाहती थी, आपने रोका था, इसलिए जा रही हूँ क्योंकि मैं जाना चाहती हूँ। वही करती हूँ जो मेरा मन करता है।
विराट, उस लड़की के लिए तुम अपने आप को चोट नहीं पहुंचा सकते। हाँ, मैं जानती हूँ कि हमें ये सब ठीक करना पड़ेगा। We have to fix it up.
Really sorry ma'am,
तुम्हारी कोई गलती नहीं है,
डैड तो ऐसा नहीं सोचते।
मैं मना लूंगी ना उन्हें। मैं साबित करूंगी कि तुम्हारी कोई गलती नहीं है। ऐसा मैंने पहले भी किया है और अब भी करूंगी। बल्कि इस बार मैं ऐसा कुछ करूंगी कि चिटनिस परिवार हमारा बुरा करने के ख्याल से भी कांपेगा।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
यार अब कहाँ सोऊं मैं? जब से शादी की है लाइफ से चैन सुकून सब गया। सोचा नहीं था कभी मुझे सब बर्दाश्त करना पड़ेगा। सुकून भी गया, बेडरूम भी। मैंने शादी क्यों की? दादू,
ओए, ये तू है या तेरा भूत?
भूत?
हाँ, मतलब कि आरवी तो पूर्वी के कमरे में था ना, अगर यहाँ पर तू है तो तेरा भूत ही होगा। बट don't worry, मैं अभी चबेड़ मार के ना उस भूत को भगाता हूँ।
अरे नहीं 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 दादू, मैं ही हूँ आदमी।
तू ही है, पर क्यों है? मेरा मतलब है यहाँ क्यों है? वो तुझे तो पूर्वी के कमरे में होना चाहिए ना।
कमरे में?
हाँ।
हाँ हाँ, वो आज मेरा मूवी देखने का मन था तो मैंने सोचा कि लिविंग रूम में मूवी देखते देखते मैं सो जाता हूँ, इसीलिए। पर आप ये तकिया लेके कहाँ टहल रहे हो?
अब अरे मत पूछ यार, मैं ओए बात को बदल मत। पहले ये बता, क्या पूर्वी ने तुझे कमरे से बाहर निकाला है?
क्या कमरे से बाहर? अरे नहीं नहीं दादू, वो मुझे कमरे से बाहर क्यों निकालेगी? और आप अपने पोते को इतना कम समझते हो क्या कि उसको कोई भी कमरे से बाहर निकाल देगा? कैसी बात कर रहे हो?
मैं भी अपने आप को किसी से कम नहीं समझता था, बिल्कुल तेरे जैसा था, कम नहीं समझता था, फिर भी तेरी दादी ने मुझे कमरे से बाहर निकाल दिया, मुझे कमरे से बेकमरा कर दिया, मुझे हीरे से पत्थर बना दिया, पर्दे को बेपर्दा कर दिया। हंस ले हंस ले, ओए तेरे दिन है, तू हंस ले। मेरी बारी हो गई खत्म, अब तेरी बारी है। तू बता, तेरी अभी अभी शादी हुई है, हैं, और तू बाहर है झगड़ा करके, क्यों भाई?
झगड़ा?
हाँ।
नहीं नहीं, कोई झगड़ा वगड़ा नहीं हुआ है। मैंने कहा ना आपको कि वो मूवी का प्लान था मेरा, मैं सच कह रहा हूँ। हाँ।
अच्छा, कितनी सच्चाई से सच कह जाता है। मैं भी ऐसे ही था, सब जानता हूं मैं अंदर की बात। चल ओए, मैं तुझे पूर्वी के कमरे में, मतलब कि तेरे कमरे में छोड़ देता हूँ, आजा।
कहा? नहीं नहीं दादू, मुझे कमरे में नहीं जाना, वो मूवी का प्लान है ना, बताया तो मैं सच कह रहा हूँ।
चल ना, मैंने कब कहा तू झूठ बोल रहा है?
मूवी। दादू मेरी बात तो सुनो आप।
वो नहीं सुननी, आजा चल।
अरे दादू, दादू सुनो तो।
ओ चल ना, ओ चल।
मर गया, अब क्या बोलूंगा रूम में।
हे भगवान जी, फिर से आ गया परेशान करने। मत बजाओ, मैं नहीं खोलने वाली हूँ।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
कम।
तो यहाँ पे रहते हैं तुम्हारे केटरर्स?
हाँ। एक सेकंड, तुम जेन्युइनली पूछ रहे हो या फिर मजाक कर रहे हो?
नहीं, जेन्युइनली पूछ रहा हूँ, मजाक क्यों करूंगा? I am so sorry Tashu, I just have to take this, it's very important. Okay, just 1 minute.
दिन भर कॉल्स पे ही तो बिजी रहते हैं, आपके पास मेरे लिए वक्त कहाँ है? प्राची,
लगता है वो लोग आ गए। माँ वो सर्व करने के लिए ठीक से है या नहीं देखिए ना।
हाँ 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 जी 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 जी।
मैं अभी खोलती हूँ दरवाजा।
हाय, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो?
कैसी हो? बिल्कुल ठीक।
और क्या चल रहा है?
कुछ नहीं, आप लोगों के आने की तैयारी। आओ ना। अकेली क्यों? हस्बैंड कहाँ है तुम्हारे?
मेरे हस्बैंड अपनी पहली बीवी के साथ बिजी है।
पहली बीवी?
उनका काम, उनकी पहली बीवी। मैं तो बहुत बाद में आती हूँ यार, उनका काम ही ना उनके लिए सब कुछ है। वो देखो। हाँ, क्या हुआ? कहाँ खो गई?
नहीं
सेकंड, मेरे पति के ख्यालों में तो नहीं खो गई? I know, बहुत हैंडसम है, जो भी लड़की उन्हें एक बार देखती है ना, मैं फिदा हो जाती है। कहीं तुम भी?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे लगा कि
तुम्हें लगा ऐसा कुछ नहीं है क्या?
कुछ नहीं, तुम चलो ना अंदर चलो, सब वेट कर रहे हैं।
<laughs> चलो।
माँ, बुआ जी।
नमस्ते अंकल।
नमस्ते बेटा।
नमस्ते। नमस्ते आंटी।
आ जाओ बेटा, आ जाओ।
लो जी, इतना टाइम लगा दिया, इतना सारा खाना बनाए, सब ठंडा हो जाना है।
कोई बात नहीं दीदी।
ऐसे कैसे कोई बात नहीं? हाँ, इतनी मेहनत की है प्राची ने खाना बनाने में, ठंडा हो गया तो ठीक है क्या? हाँ
सॉरी, वो मेरे हस्बैंड ना बाहर कुछ कॉल्स अटेंड कर रहे हैं, अभी आ जाएंगे।
कोई बात नहीं, इतनी भी देर नहीं हुई है बुआ जी।
आ जाओ बेटा। तृष्णा बैठ जाओ, दीदी की बातों का बुरा मत मानना।
नहीं नहीं आंटी, कोई बात नहीं।
इनका ना तरीका है, ऐसे ही डांट के हक जताती है, प्यार जताती है। जितना डांटेंगी मतलब उतना प्यार करती है।
इतना भी नहीं डांटा है अभी।
यानी कि आपने अभी भी मुझे इतना भी अपना नहीं बनाया ना? <laughs>
अब तृष्णा बैठो ना बेटा।
बैठो बैठो, आओ।
बैठो बेटा।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। पूरा एपिसोड देखने के लिए ZEE5 app download करें।
आंटी आप इस तरह आके सबके सामने सीन क्यों क्रिएट कर रही हैं? आपको तो सबसे पहले निधि मॉम की तबीयत पूछनी चाहिए कि वो कैसी हैं, वो ठीक है कि नहीं, पर आप हैं कि।
काव्या, मैं तुम्हारी होने वाली सास हूँ और तुम्हें यहाँ किसी ने भी ये नहीं सिखाया कि बड़ों से कैसे बात की जाती है।
ये कैसे बात कर रही हैं आप?
ये हमारा घरेलू मामला है, तुम्हें बीच में कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है, सो प्लीज।
मॉम ये कैसे बात कर रही हैं आप?
करण पुत्र, राखी सही कह रही है, ये काव्या और वरुण का मामला है, तो इसलिए ना ही बीच में पड़े तो अच्छा है, है ना?
लेकिन दादी।
I know, मैं मानती हूँ कि शायद मेरा बीच में बोलना सही नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि निधि अभी इस हालत में नहीं है कि ये सब बातें उसके सामने हो। फालतू में इस वक्त इतनी स्ट्रेसफुल बातें, it's not right. और बाकी रही बात काव्या की, जो आपने अभी कहा काव्या के संस्कारों के बारे में, ये तो बिल्कुल ठीक नहीं है। मतलब उस बच्ची ने किया ही क्या है, अपने मन की बात ही आगे रखी ना, कोई बदतमीजी नहीं की है।
तुमसे कहा गया था ना कि बीच में मत बोलना, ये हमारा फैमिली मैटर है, तो प्लीज बीच में मत बोलो। तुम एक काम करो, मॉम के लिए प्रिपरेशन करनी होगी ना, उनकी ट्रीटमेंट के लिए, अंदर जाओ, जाके वही करो।
लेकिन बुआ ये सही तो बोल रही है। जब से बैठकर वरुण की मॉम यहाँ पर केडी को और मॉम को सुनाए जा रही है और आप लोग भी सुन रहे हैं, why should we listen?
ठीक है, कुछ नहीं बोलूंगी, चली जाती हूँ यहाँ से। वैसे भी यहाँ पर मेरी बात कोई सुन भी नहीं रहा है। ऐसा लग रहा है कि सारे एक दूसरे में उलझे हुए हैं। अगली 15 तारीख को हमने शादी फिक्स की थी और कल मेहंदी थी। हमने अपने सारे रिश्तेदारों को इन्फॉर्म कर दिया है और जिस तरह से आप लोग बिहेव कर रहे हैं ना, मुझे नहीं लगता कि आप लोग शादी करने के लिए।
और आपकी बेटी कह रही है कि उसे शादी नहीं करनी। देखिए, मेरी सास अपनी आखिरी सांसें ले रही है और वो चाहती हैं कि अपने पोते की शादी अपनी आंखों से देखें। और आपकी बेटी, उसने मेरे बेटे को फोन करके कह दिया कि वो शादी नहीं करना चाहती।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। पूरा एपिसोड देखने के लिए ZEE5 app download करें।
अजीब बात है, ये वरुण की मम्मी जो भी बातें हो रही थी उसे रिकॉर्ड क्यों कर रही थी? मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, फोन में रिकॉर्डिंग ऑन थी।
जिस तरह से आप लोग बिहेव कर रहे हैं ना, मुझे नहीं लगता कि आप लोग शादी करने के लिए।
कुछ तो अजीब है, मतलब ऐसे तो कोई भी नहीं करता। जरूर कोई तो बात है, कोई राज है जो नहीं पता है, वरना सबकी बातें सब कुछ ऐसे अपने फोन में रिकॉर्ड करना गड़बड़ लगती है मुझे। ओ, दादी को दवाई देनी है।
देखिए, आपने इस बारे में वरुण से बात की है?
अरे इस बारे में वरुण से क्या बात करनी? वरुण घर का बेटा है, कोई घर का बुजुर्ग नहीं जो उससे पूछकर हम घर के सारे फैसले लेंगे। हम उसके पेरेंट्स हैं, हम उसे जो कहेंगे वो वही करेगा। और अगर बच्चों के हाथ में सब कुछ छोड़ दिया तो बस हो गया।
लेकिन आंटी, मैंने शादी करने से मना थोड़ी किया है।
मना ही तो किया है काव्या तुमने।
Aunty, I am so sorry. Actually मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहती हूँ। मैं आपके घरेलू मामले के बीच में बोल रही हूँ, बट मैं चाहती हूँ कि आप सबको ये मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर हो, खास करके आपको आंटी, कि काव्या शादी से मना नहीं कर रही है, वो सिर्फ थोड़ा सा और वक्त मांग रही है, सिर्फ उतना वक्त जब तक निधि मैम ठीक नहीं हो जाती।
या एग्जैक्टली। और इसमें गलत क्या है? I mean, कभी कभी लाइफ में हमें ऐसे डिसीजन लेने पड़ते हैं, शादी पोस्टपोन करनी पड़ती है, कर देते हैं बहुत सारे लोग, क्या हो गया इसमें?
वैसे aunty, I have a question. आपको इस शादी की इतनी जल्दबाजी क्यों है?
अरे वाह, सारा का सारा परिवार एक तरफ हो गया। अगर आप लोगों को शादी से इतनी प्रॉब्लम है तो साफ साफ मना कर दीजिए ना।
वहां मेरा बेटा वरुण काव्या से शादी करने का इंतजार कर रहा है और आपके घर में हमेशा कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। देखिए, मुझे माफ करना, पिछले कुछ दिनों में आपके घर में बहुत कुछ हो रहा है, चाहे वो पुलिस कंट्रोवर्सी हो या फिर सुसाइड कंट्रोवर्सी। और जो कुछ भी हुआ हम ही हैं जिस पर कोई असर नहीं हुआ, या ये कहिए कि हमने होने नहीं दिया। देखिए, मैं आप लोगों पर कोई एहसान दिखाना नहीं चाहती, पर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें इग्नोर भी नहीं किया जा सकता। कुछ टाइम पहले शौर्य पर भी तो ड्रग्स लेने का एलिगेशन लगा था, और निधि जी, आपने सुसाइड कमिट किया।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
अरे इतनी बड़ी तिजोरी और दिल इतने छोटे छोटे से। अरे पहले तो हमरे लल्ला को हमसे अलग कर दिया, अब हमरी बिटिया को मार डालते। अरे आप लोग चाहते का हो? अरे आप जानते हो अगर हमारी बिटिया को कुछ हो जाता तो हम किसके सहारे जीते, बताइए। अरे आप लोग चाहते का हो कि हम ही राजगौर निवास की दहलीज पे अपने आप को आग लगाएं और मर जाएं? यही मर जाएंगे हम। अरे सुन रहे हैं हम क्या बोल रहे हैं?
अम्मा,
माना कि हम गरीब हैं पर इज्जतदार लोग हैं, लेकिन आप अमीर लोग हमें तो कुछ समझते ही नहीं है।
अरे अम्मा,
आप लोगों का तो एक ही तरीका है, गरीबों का इस्तेमाल करो और जब काम निकल जाए तो उसे दूध में से मक्खी की तरह निकाल के बाहर फेंक दो। अरे पहले तो हमारी बिटिया को पेट से कर दिया और आज उसे मरने पे मजबूर कर दिया। अरे क्या चाहते हैं आप लोग हमसे? हे अम्बे माँ, अरे तू तो सबकी माँ है ना, सबका इंसाफ करती है, तो हमारा इंसाफ कब होगा?
सब बोल दिया शकुंतला जी, या और कुछ बाकी रह गया है?
आप हमको बोलने ही कब दिए? हाँ, अरे हमारी बिटिया की तकदीर का फैसला करने से पहले हमको तो आपने दरवाजे से बाहर धकिया दिया था।
वाह वाह रे वाह, पैसे वालों का इंसाफ।
बस कर शकुंतला, शांत हो जाओ और ध्यान से सुनो। घर के सब बड़ों ने फैसला ले लिया है। अगर किसी के मन में कोई शक था भी तो केसर ने दूर कर दिया। शादी का संबंध केवल दो दिलों का नहीं होता, दो परिवारों का होता है। हमारी हिचक के पीछे जो वजह थी वो बस यही थी कि आरती तेरी बेटी है, कहीं वो तुम्हारे जैसी ना निकले। लेकिन केसर, आरती की अच्छाई हमारे मन में जो हिचक कहीं छिपी हुई थी उसे निकालकर हमारे सामने बाहर लाई। उसने हमें आरती के गुण बताए और ये भरोसा दिलाया कि हमारे अंश के लिए जो सच्चा प्यार करता है उससे बेहतर कोई जीवन साथी हो ही नहीं सकता। इसीलिए हम सब ने ये फैसला लिया है, 2 दिन बाद अंश और आरती की शादी होगी।
अरे अरे जय अम्बे माँ, जय अम्बे माँ। अरे ये तो बहुत अच्छी खबर सुनाई आपने। वाह, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
एक जीनल भाभी तो थी जो मेरे चंगुल में फंस रही थी, लेकिन इस केसर ने उन्हें भी इस शादी के लिए मना लिया। अब अगर सूरज वाली बात किसी को भी पता चल गई तो मैं तो बिल्कुल अकेली हो जाऊंगी। क्या करूं, क्या करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। फिर से मैसेज।
आज केसर ने मुझे देख लिया काकी।
काकी ये नहीं, ये नहीं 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 नहीं, ये कैसे हो सकता है? सूरज नहीं, सूरज जिंदा नहीं, नहीं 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 हो सकता। सूरज कैसे जिंदा हो सकता है? मैंने तो उसे खुद।
क्या करूं? फोन करके देखती हूँ। फोन क्यों नहीं लग रहा है? फोन नहीं लग रहा, फोन नहीं लग रहा है। इधर गुस्से में होश खोने से काम नहीं चलेगा। शांत दिमाग से सोच कि क्या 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 करना है, क्या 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 करूं, क्या करूं। फोन नहीं तो वॉइस मैसेज करके देखती हूँ। हेलो सूरज बेटा, कैसा है तू और कहाँ है इस वक्त? हमारे प्लान के मुताबिक मैंने केसर को जेल भिजवा दिया था और तूने ही बोला था ना कि उसके जेल जाने के बाद वापस लौट आएगा। फिर तू कहाँ रह गया बेटा?
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
अरे भाई चांद निकल आया, आ जाइए सब लोग, दुआ मांगते हैं।
या अल्लाह, मैंने पूरी ज़िंदगी बच्चों को सही और गलत का फ़र्क समझाने में निकाल दी मेरे मौला। आज पहली बार इबादत पर उंगली उठाई गई है। मेरी तरबियत पे दाग मत लगने देना।
दाग लग गया तो लोग अम्मी की तालीम पे सवाल उठाएंगे। ऐसा मत होने देना अल्लाह मियाँ। मन्नत के दिल से फरहान का नाम मिटा और उसकी किस्मत में सुभान का नाम लिख दे। सुभान बहुत अच्छा लड़का है, काश मन्नत को उससे मोहब्बत हो जाए।
अल्लाह मियाँ, मेरी बहन इबादत मेरे लिए अपनी हर खुशी कुर्बान करने को तैयार है, मगर मैं चाहती हूँ कि उसे मुझसे ज़्यादा खुशी मिले। मेरे हक की खुशी भी उसकी झोली में डाल दे।
वैसे तो तूने मुझे हर चीज से नवाजा है, मगर जिंदगी में जो एक कमी है वो भी पूरी कर दे। मुझे मेरी मोहब्बत से मिला दे और मेरी प्यारी दोस्त इबादत को भी उसकी तमाम खुशियां दे दे, उससे मिला दे जिसे वो चाहती है।
ऐ मेरे पाक परवरदिगार, मेरी मन्नत और मेरे सुभान का रिश्ता पक्का हो जाए।
मेरे मौला, मेरा सुभान जिस मकसद से यहाँ आया है उसका वो मकसद पूरा हो जाए और मेरे दुश्मनों का मुंह काला हो जाए।
एक बार ये जायदाद मेरे हाथ लग जाए मेरे मौला, उसके बाद मैं इस दुआ को बताती हूँ कि आखिर ये गुलनाज क्या चीज है।
चांद मुबारक।
चांद मुबारक अम्मी।
चांद मुबारक मेरी बच्ची।
चांद मुबारक।
चांद मुबारक हो मेरी जान।
चांद मुबारक।
चांद मुबारक भाई। चांद मुबारक।
चांद मुबारक हो आपा।
अल्लाह आपको और बाजी को हमेशा मेरी तरह खूबसूरत और जवान बनाए रखे।
चांद मुबारक गुलनाज बीबी। मगर इतने पाक मौके पर ऐसी भयानक दुआ नहीं देते हैं।
अरे हटो आपा।
अरे ये बहसबाजी छोड़ो, चांद मुबारक हो।
चांद मुबारक हो,
गले लग जा।
चांद मुबारक हो।
चांद मुबारक हो।
मन्नत, चांद मुबारक।
तुम्हें भी चांद मुबारक।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
माशाअल्लाह भाई, खाने को देखकर ना आंखों में रोशनी और मुंह में पानी आ गया। मगर एक बात समझ में नहीं आ रही है। अरे बच्चों, तुम लोग तो सजावट करने में लगे हुए थे, फिर इतना लजीज खाना किसने बनाया?
हमने बनाया नानी अम्मी। इबादत, सुभान और मैंने मिलकर बनाया है।
क्या बात है, मुझे पता नहीं था कि मेरे बेटे को खाना भी बनाना आता है।
मेरा बेटा हरफन मौला है, उसे सब आता है।
और मन्नत, ये तो बिल्कुल मुझ पे गई है। खानदान में खाना पकाने के लिए मैं सबसे ज्यादा मशहूर थी।
अब भाई खाना देखकर तबीयत खुश हो गई। माशाल्लाह, तुम तीनों खुश रहो और हमेशा आबाद रहो।
Thank you दादी, thank you.
खुदा खैर करे, मैं तो कहती हूँ कि तीनों की नजर तोड़ दो।
तोड़ दो?
बुरी नजर लगते देर नहीं लगती ना आपा।
इसलिए कह रही हूँ तीनों की बुरी नजर तोड़ दो।
Thank you, thank you.
अरे एक सेकंड, एक सेकंड।
हाँ।
क्या thank you thank you? मैंने भी तो हेल्प किया खाना बनाने में, मेरा भी तो नाम लो यार।
सूफी बेटा, तुमने भी हेल्प करी है?
हाँ अम्मी।
रिलैक्स, बैठ जाओ।
नहीं अम्मी, एक्चुअली सूफी ने बहुत मेहनत की है खाना बनाने में।
अच्छा
मन्नत, तुम बताओ सूफी ने कितनी मेहनत की है?
हाँ हाँ, अगर आज सूफी ना होता तो हमारा ये खाना बन ही ना पाता। उसने जोक सुना सुना कर, हंसा हंसा कर हमारा हाल जो बेहाल किया है।
हाँ हाँ, और सारा खाना टेस्ट भी किया ताकि नमक कम हो तो पता चल जाए।
माशाअल्लाह सूफी, तुमने इतनी मेहनत कर ली, जाओ जाके आराम कर लो, थक गए होगे।
रजिया, तू क्या यहाँ खड़ी खड़ी खीकी खीकी कर रही है? जा अंदर से पराठे लेकर आ।
हाँ, गरम गरम पराठे लेकर को आती मैं। मैं सर्व कर देती हूँ।
मन्नू बेटा, जरा अपने हाथों से मुझे परोस दे।
अरे इबादत बेटा, अरे इधर आओ ना, जरा बिरयानी परोसो, आ जाओ।
Are you okay?
सुबह ये लो।
अम्मी आप भी लीजिए ना।
हाँ मैं लेती हूँ।
अल्लाह।
वाह भाई वाह, क्या बात है। ऐसे तो कहते हैं आसमान से टपके खजूर में अटके, लेकिन यहाँ तो गिरकर महबूब की बाहों में अटके और एक दूजे की आंखों में भटके।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
दीदी कितना अच्छा साउंड करता है, मेरे पास तो दीदी बुलाने को है ही नहीं। ए रसगुल्ला, रसगुल्ला नहीं रसगुल्ला हुआ है, जाओ खा लो। अरे वो नहीं, तुम रसगुल्ला गोरा गोरा गोलू गोलू हो रसगुल्ला। और तुमने मेरी दीदी को दीदी क्यों बोला? वो मेरी दीदी है। नहीं, वो मेरी दीदी है। लगता है रसगुल्ले पिचकाना पड़ेगा। हाँ पिचका।
अरे अरे होल्ड ऑन, अरे स्टॉप फाइटिंग। मैं तुम दोनों की दीदी, ओके फाइन हैप्पी।
वैसे भी हम सब भाई बहन तो है।
मदन, पकड़ लिया। मन्नू बदमाश, क्यों परेशान कर रहे हो दीदी को?
मजा है दीदी।
मनन के बच्चे, अब मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
चलो मैं आपको दीदी से मिलवाता हूँ।
हाँ ठीक है।
दीदी, मैं आपको किससे मिलवाने आया हूँ?
अभी बताती हूँ इस मनन के बच्चे को।
दीदी, आपने मेरे जगह मेरे मम्मा पे पानी डाल दिया, अब फिर डांट पड़ेगी। आपने तो बूबू कर दिया।
तुम लोग हंसना बंद करो, okay?
Sorry aunty, it was not mean for you. मुझे लगा मनन है।
अरे नहीं नहीं, I am absolutely okay.
ये आवाज, ये
और होली के दिन ये सब नहीं करोगे तो कब करोगे? मस्ती तो करना ही होगा ना। मैं ना पानी ढूंढ कर आती हूँ मुंह धोने के लिए।
तो रामा की आवाज है। कहीं ये रामा तो नहीं?
ओफो मनन, मनन,
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
इनकी किसी से दुश्मनी थी?
इनकी किसी के साथ दुश्मनी कैसे हो सकती है? अरे बहुत भली औरत थी ये। माँ ने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा है, लेकिन जिसने भी माँ का खून किया है उसे सजा हम दिलवा कर रहेंगे।
इस घर में किसी एक ने अपराध किया था और सजा पूरा परिवार भुगत रहा है, खास तौर से मेरा शिव।
गायत्री।
माँ, हमें आपकी कसम, हम आपके गुनहगारों को सजा दिलवा कर रहेंगे। वचन देते हैं हम आपको, जिसने भी आपके साथ ये किया है ना, उसकी उल्टी गिनती शुरू।
इनकी किसी से दुश्मनी थी?
इनकी किसी के साथ दुश्मनी कैसे हो सकती है? अरे बहुत भली औरत थी ये। माँ ने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, लेकिन जिसने भी माँ का खून किया है उसे सजा हम दिलवा कर रहेंगे।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
पापा जी आप चिंता मत कीजिए, डॉक्टर शिव जहां भी है ना वो ठीक है। जब तक हम उन्हें बेकसूर साबित करवा कर असली खूनी को सजा नहीं दिलवाते, तब तक हम चैन की नींद नहीं सोएंगे। Doctor Shiv, doctor Shiv, doctor Shiv. हम जानते हैं कि हमारे ये करने से असली खूनी के भी फिंगरप्रिंट्स मिट जाएंगे। सारे सबूत मिटा रहे हैं हम, चाहे 100 गुनहगार छूट जाए, लेकिन एक निर्दोष को सजा नहीं होनी चाहिए।
डॉक्टर शिव उठिए, डॉक्टर शिव उठिए, आपको यहाँ से जाना होगा। उठिए डॉक्टर शिव, प्लीज प्लीज चलिए। डॉक्टर शिव चलिए।
शक्ति कहाँ है शिव?
दादी सॉरी, लेकिन हम आपको नहीं बता सकते।
What do you mean तुम नहीं बता सकती? बेटा है वो मेरा।
और वो हमारे पति है। पापा जी आप चिंता मत कीजिए, डॉक्टर शिव जहां भी है ना वो ठीक है। जब तक हम उन्हें बेकसूर साबित करवा कर असली खूनी को सजा नहीं दिलवाते, तब तक हम चैन की नींद नहीं सोएंगे।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री।